हेलो मेरे प्यारे बच्चों, welcome back on Mathix YouTube channel. बच्चों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं exercise 6.4 which is starting on page number 143 in your NCERT books. अब बच्चों इस पूरी एक्सरसाइज का एक नया ही रूल है, एक नया ही थ्योरम है, और इस एक्सरसाइज को समझने से पहले हम उस थ्योरम को समझ लें, ठीक है। वो थ्योरम आपकी NCERT बुक्स में थ्योरम नंबर 6.5 के नाम से है, थ्योरम नंबर 6.5 के नाम से है। अब ये थ्योरम है क्या, गौर से सुनो, बहुत अच्छे से समझाऊंगा आपको, बहुत अच्छे से समझना है। देखो this theorem actually titles like, इसका टाइटल ये है areas of similar triangles, areas of similar triangles, right. ये अपना एरियाज ऑफ सिमिलर Triangles, अगर दो ट्रायंगल सिमिलर दिए हो या सिमिलर आप कर लो, सुनना बहुत गौर से, अगर दो ट्रायंगल आपको सिमिलर दिए हो, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बोल रहा हूं ये है ए बी सी और बच्चों एक दूसरा ट्रायंगल है P Q R, for example this is P Q R, ठीक है बच्चों। ये अपन थ्योरम 6.5 का एक्सप्लेनेशन समझ रहे हैं, थ्योरम है क्या ये समझ रहे हैं, ठीक है। थ्योरम का नाम क्या है, theorem is related with the title. Theorem का टाइटल कुछ ऐसा है, एरियाज ऑफ सिमिलर Triangles, के भैया ये ट्रायंगल्स जो सिमिलर होते हैं उनके एरियाज कैसे निकाले जाते हैं, उनके एरियाज का रिलेशन क्या है। तो बच्चों कुछ इस प्रकार है ये थ्योरम, गौर से देखना बच्चों। अगर मैं कहूं area of this and area of this का रेशियो निकालो, सुनो गौर से, if I am asking you area of triangle ABC ratio area of triangle PQR, तो बच्चों आप एरिया का रेशियो निकाल सकते हो इस थ्योरम के यूज से। गेटिंग my point? आप क्या निकाल सकते हो, दो सिमिलर ट्रायंगल्स के एरियाज का रेशियो, कंडीशन ट्रायंगल सिमिलर होने चाहिए। गेटिंग my point? दोनों ट्रायंगल अगर सिमिलर हैं तो ही कर पाओगे ये, और अगर सिमिलर नहीं है तो सिमिलर पहले कराओ और फिर ये थ्योरम लगाओ। गेटिंग my point? पहली क्या रिक्वायरमेंट है, ट्रायंगल्स मस्ट बी सिमिलर। तो भाई अब मैं कहूं आपसे इसका एरिया अपॉन इसका एरिया बताओ कैसे निकले, बहुत आसान है बच्चों। आपको इक्वल टू में कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियोज लिखना है। आपको इक्वल टू में कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो, मतलब अगर मैं कहूं एसी, चलो एबी से स्टार्ट करते हैं, अगर मैं कहूं एबी मैं बोलूं ए बी, बच्चों मैंने कहा ए बी, तो ए बी के कॉरेस्पॉन्डिंग बच्चों पी क्यू है यहां, तो अपॉन में पी क्यू लिख दो। बच्चों अगर मैं कहूं बी सी, अगर मैं कहूं बी सी, तो बच्चों गौर से बताओ बी सी का कॉरेस्पॉन्डिंग क्यू आर है, तो आप अपॉन में क्यू आर लिखोगे। अगर मैं कहूं सी ए तो कॉरेस्पॉन्डिंग में आर पी है, कॉरेस्पॉन्डिंग मतलब वही हम शक्ल सी ए अपॉन आर पी। अब बच्चों जब हम areas of two similar triangles निकालते हैं तो हम कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स को अपॉन करके लिख लेते हैं और बच्चों उनमें लगा देते हैं इक्वल टू और उनमें लगा देते हैं स्क्वायर, बात खत्म। देखो कैसे, square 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 square, ये है आपका एरिया। मतलब कहने का मतलब ये है, जैसे ये ट्रायंगल है, ये वाला क्वेश्चन है, देखो इसमें अप्लाई करूंगा ना मैं, आपको कितनी जल्दी समझ में आएगा। Let triangle ABC and DEF are DEF are similar, ये सिमिलर है, सिमिलर है तो 6.5 थ्योरम लग सकता है, ठीक है। तो बच्चों अगर मैं कहूं आपसे कि आप एबीसी और डीईएफ का एरिया लिखो, तो आप कैसे लिखोगे? आप लिखोगे sir area of triangle ABC upon area of triangle DEF, यही तो लिखोगे आप कि भाई इन दोनों के एरिया इक्वल टू क्या होंगे। तो आप कहोगे सर दो कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स ले लो, जैसे मैं लूं ए बी तो अपॉन में क्या आएगा डीई, यही तो आएगा। तो आप कहोगे sir A B upon DE ले लो, या, या फिर बीसी, तो आप कहोगे सर ई एफ उसका कॉरेस्पॉन्डिंग है, उसका हमशक्ल, तो बीसी अपॉन ई एफ, या फिर एसी, तो आप कहोगे DF, AC side DF, तो we will write AC upon DF. देखो यही चीज तो करी मैंने, है ना। सी, देखो सी ए अपॉन आर पी, देखो सी ए अपॉन आर पी, बस यहां क्या करना है बच्चों में, सब में स्क्वायर लगा देना है बच्चों। गेटिंग माय पॉइंट? सब में स्क्वायर लगा देना है। Getting my point? Area of a triangles, area of two triangles, the ratios of areas of two similar triangles, दो सिमिलर ट्रायंगल्स के एरियाज का रेशियो बच्चों बराबर होता है रेशियो के, है ना, रेशियो के ही बराबर होता है किसी भी दो कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स के स्क्वायर्स के रेशियो के बराबर। गेटिंग my point? अब आप कहोगे सर इतने सारी चीजें लिख दी आपने, नहीं बच्चों इन्होंने ई एफ दिया है, ई एफ गौर से देखो, ई एफ दिया है 15.4, तो बी सी निकालना है। आप ई एफ देखो कहां, ई एफ ये है, बी सी है। बच्चों आप इसको लोगे सॉल्विंग में, गेटिंग my point? आप इतने पार्ट को सॉल्विंग में यूज करोगे। देखो आपने करना क्या है, आपने लिखना है area of triangle ABC, आपने लिखा एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीसी जो कि सिमिलर है दूसरे ट्राइंगल से, तो अपन एरिया ऑफ दूसरा ट्राइंगल डीईएफ लिखेंगे is equal to A B square upon DE square, A B square upon DE square equal to BC square upon E F square, E F square है ना, is equal to C ए या A C square upon D F square. ये लेकिन बच्चों हमें यहां ना ही ए बी और डी ई का काम है, ना ही ए सी और डी एफ का काम है, हमें बी सी और ई एफ का काम है। तो हम बी सी का रेशियो, बी सी का कॉरेस्पॉन्डिंग, बी सी का कॉरेस्पॉन्डिंग, देखो बी सी का कॉरेस्पॉन्डिंग ई एफ है तो ई एफ लिखते हैं and let us write square over them. बच्चों एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीसी हमें दिया है 64 और एरिया ऑफ दूसरा ट्राइंगल दिया है 121, तो इसकी जगह लिखते हैं हम 64 upon 121 is equal to BC, BC दिया है शायद, नहीं बीसी निकालना है, अपॉन 15.4 का स्क्वायर, 15.4, 15.4 का स्क्वायर। बच्चों इस पे होल स्क्वायर लगा दो, पता है क्यों? क्योंकि यार बीसी स्क्वायर और ईएफ है 15.4, तो उसका स्क्वायर तो होल स्क्वायर लगा दो, ज्यादा बेटर लगेगा, है ना। बच्चों मैं ये इरेज कर रहा हूं, I am erasing this, है ना। तो अभी इसको देखो गौर से समझो, बहुत इजी है। दो सिमिलर ट्रायंगल्स के एरियाज आराम से निकाले जा सकते हैं। उन्हीं सिमिलर ट्रायंगल्स के किसी भी दो कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो लिखो और उन पे स्क्वायर लगा दो, दैट्स इट, बस छोटा सा है, है ना। अब जैसे बच्चों ये 8 का स्क्वायर है और ये 11 का स्क्वायर होता है, दिस इज 8 का स्क्वायर, दिस इज 11 का स्क्वायर। बच्चों इन पर आप लगा देंगे होल स्क्वायर, है ना। ये 8 का भी स्क्वायर 64, ये 11 का स्क्वायर इज इक्वल टू बच्चों बीसी अपॉन 15.4 का स्क्वायर लेटर से, स्क्वायर से स्क्वायर बच्चों निग्लेक्ट कर देना, कैंसिल कर देना, काटना नहीं, काटना नहीं, काटा नहीं जाता कभी, ध्यान रखना। स्क्वायर से स्क्वायर हमने निग्लेक्ट कर दिया, इग्नोर कर दिया, एक तरह से मन में काट दिया, पर आप काट के शो मत करना, गलत होता है वो। तो हम, हमारे पास क्या बचा, eight upon eleven is equal to B C upon 15.4। बच्चों अभी 15.4 यहां जाएगा एट अपॉन इलेवन के पास और 15.4 अपन यहां लिख देंगे, is equal to B C बचा। 11 से this is gone for 1.4 times, और बीसी जो आया बच्चों वो आया एट इंटू वन पॉइंट फोर, One two eight, twelve point eight centimetre is our answer बच्चों। फोर्टीन एट जा वन ट्वेंटी एट, ठीक है, तो ये आपका हो गया वन ट्वेंटी एट ही है, नहीं, फोर्टीन फाइव जा सेवेंटी, फोर्टीन सिक्स जा एटी फोर, फोर्टीन सेवन जा नाइनटी एट, फोर्टीन एट जा वन वन टू बच्चों, it's one one two, one one point two, one one point two centimetre, fourteen eight जा वन वन टू, तो पॉइंट ये आ जाएगा। तो कुल मिला के बच्चों ये बस आपको यही लिखना है, अप्लाइंग, यहां से आपको स्टार्ट करना है अप्लाइंग। ये अप्लाई कर कब कर सकते हो आप? अप्लाइंग थ्योरम 6.5। आप थ्योरम 6.5 कब अप्लाई कर सकते हो? जब आपके पास दो ट्रायंगल सिमिलर हो तब अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। गेटिंग माय पॉइंट? एक बार फिर से रिकॉल करा देता हूं। अगर दो ट्रायंगल्स कॉरेस्पॉन्डिंग, अगर दो ट्रायंगल्स आपके सिमिलर हैं तो आप उन दोनों ट्रायंगल्स के रेशियोज, एरियाज का रेशियोज निकाल सकते हो। दोनों ट्रायंगल्स के एरियाज का ratio will be equal to इन दोनों ट्रायंगल्स की कोई भी दो कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स ले लो, जैसे मैंने लिया A B upon D E, तो बच्चों A B upon D E दोनों पे स्क्वायर लगा दो, दैट्स इट। हो, हो सकता है आपका इससे कैलकुलेशन हो जाए, इससे काम नहीं चले तो बच्चों B C upon E F दोनों पे स्क्वायर लगा दो, इससे काम नहीं चले ए सी अपॉन डी एफ उस पे स्क्वायर लगा दो। तो बच्चों बात बराबर है। This the area of first triangle upon the area of second triangle will be equal to this also, this also, this also, तीनों के इक्वल चलता है। आई होप मैंने ये अच्छे से समझा दिया और आपको समझ में आ गया। लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना। Let us move on to second question बच्चों। बाय।